नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं Aaj Tak. इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, कोरोना की वजह से पंजाब में भी Night Curfew लगा दिया गया है। आज से 30 अप्रैल तक ये कर्फ्यू लगाया गया है। आपको बता दें, लगातार जिस तरह से आंकड़े बढ़ रहे हैं, जिस तरह के कोरोना के आंकड़े लगातार दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, उसके मद्देनजर पंजाब में भी आज से 30 अप्रैल तक कर्फ्यू लगा दिया गया है। ये कर्फ्यू Night Curfew है। रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक ये कर्फ्यू रहेगा। यानी कि केवल जो आवश्यक, महत्वपूर्ण या बेहद जरूरी कोई चीज है उसके लिए आप बाहर निकल सकते हैं, अदरवाइज आप बाहर नहीं निकल सकते हैं। रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक ये कर्फ्यू लागू रहेगा और ये 30 अप्रैल तक लागू रहेगा ये नियम, ये कानून। आपको बता दें, लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। पूरे देश में कोरोना का ग्राफ एक बार फिर से तेजी से बढ़ता जा रहा है। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा मामले सामने आए, जिसके बाद वहां भी कड़े दिशा निर्देश जारी किए जा रहे हैं अलग अलग राज्यों में, अलग अलग शहरों में, और दिल्ली में भी कर्फ्यू लगा दिया गया है। आपको बता दें, दिल्ली के बाद अब पंजाब में भी कर्फ्यू का ऐलान हो गया है। रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक ये कर्फ्यू यहां पर लगा हुआ है, जबकि दिल्ली में रात 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू है। और ऐसे में लोगों को जब तक बहुत जरूरी ना हो तब तक वो घर से बाहर ना निकले। एक बार फिर से हिदायत दी गई है। कोरोना का जो नया स्ट्रेन, खास करके पंजाब की बात करें तो विदेशों से बहुत ज्यादा लोग यहां पर आ रहे हैं। नए स्ट्रेन की बात हो रही है, यूके स्ट्रेन है, ये नया कौन सा स्ट्रेन है, इसके बारे में भी कई तरह की जानकारी अभी दी जा रही है। चंडीगढ़ से हमारे संवाददाता सत्येंद्र जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के साथ। सत्येंद्र, जो नई गाइडलाइन सब आई है, ये जो खबर है कर्फ्यू को लेकर, इसमें क्या कुछ कहा गया है, क्या कुछ दिशा निर्देश?
देखिए श्वेता, सबसे पहले तो ये बता दूं कि कैप्टन Amrinder Singh ने आज से 7 दिन पहले ये अनाउंस कर दिया था कि 7 तारीख को कोरोना को लेकर एक रिव्यू मीटिंग होगी हाई लेवल की, और इस मीटिंग में कई कड़े यानी कि सख्त फैसले लिए जा सकते हैं, क्योंकि पंजाब में लगातार जिस तरीके से कोरोना बेकाबू होता जा रहा है और लोग गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे थे। हालांकि पंजाब के 10 से ज्यादा जिलों में पहले भी Night Curfew का ऐलान किया गया था, लेकिन अब इस कर्फ्यू को पूरे पंजाब में लागू करने का फैसला पंजाब सरकार ले रही है। यानी कि रात्रि के 9 बजे से सुबह 5 बजे तक पूरे राज्य में कोई वाहन नहीं चलेगा, कोई दुकान नहीं खुलेगी। और इसके अलावा मार्केट्स को लेकर शादी विवाह और जो फ्यूनरल है उनको लेकर भी तमाम नई गाइडलाइंस पंजाब सरकार ने बना दी है। कुल मिलाकर अगर पिछले महीने की ही बात करें तो 1 मार्च से लेकर 31 मार्च तक कोई भी दिन पंजाब में ऐसा नहीं गया जिस दिन 2500 के करीब कोरोना पॉजिटिव केस नहीं आए हों, और प्रतिदिन 60 से लेकर 50 के बीच में मृत्यु दर है, जो कि देश में सबसे हाई हो गई है मृत्यु दर।
जी
और इसके अलावा दूसरी तरफ कोरोना वैक्सीन का जो मुहिम पंजाब सरकार ने चलाई थी शुरुआती दौर में, उसको भी बड़ा झटका लगा था। और उसके बाद कोरोना को कंट्रोल करने के लिए कैप्टन Amrinder Singh ने खुद ऐलान किया था कि 8 तारीख से लोगों या तो मान जाएं, 7 दिन का समय दिया था, नहीं तो फिर नई सख्ती और नई गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए तैयार रहें।
जी
लिहाजा पहला ये कदम उठाया गया है कि रात 9 बजे से सुबह।
बिल्कुल, और उसी के तहत ये कर्फ्यू लगाया।